दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे आखिर किन कारणों से गर्भाशय में प्रेगनेंसी के दौरान शिशु उल्टा हो जाता है या फिर आड़ा या तिरछा हो जाता है, इसे Breech position भी कहते हैं। क्या आप शिशु को सीधा कर सकते हैं या फिर डॉक्टर कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे बच्चा सीधा हो जाए? और क्या Breech position में Normal delivery संभव है? Breech position यानी कि bacha ulta hona के क्या-क्या कारण हैं, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। और आप सबका मेरे चैनल Tandrust India में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, गर्भ में उल्टा या टेढ़ा बेबी का क्या मतलब है? दोस्तों, ulta baby का मतलब होता है कि उसका सर ऊपर की ओर और पैर नीचे की ओर रहना, उसको Breech position भी कहा जाता है। और टेढ़ा का मतलब होता है शिशु का सिर और पैर दाएं या बाएं हो सकते हैं, जिसको ट्रांसवर्स position भी कहा जाता है। और नॉर्मल position का मतलब होता है कि शिशु का सर नीचे की तरफ और पैर ऊपर की तरफ, इसे सेफलिक position कहा जाता है और यह position Normal delivery के लिए उत्तम position मानी जाती है। सबसे पहले हम बात करेंगे क्या कारण है कि बच्चा गर्भ में उल्टा हो जाता है। जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है तो उसको किन्हीं वजह से गर्भ में स्पेस टाइट होने के कारण या फिर बच्चा नॉर्मल position में कंफर्टेबल नहीं रह पाता तो वह उल्टा या फिर टेढ़ा हो जाता है। तो वह उसी position को अपना लेता है, जिस कारण जब डिलीवरी नज़दीक आती है तब वह नॉर्मल position में नहीं आ पाता, यानी वह सर नीचे और पैर ऊपर नहीं कर पाता, जो कि आम तौर पे आठवें महीने के अंत में ज़्यादातर शिशु सर नीचे कर लेते हैं, जिसको सेफलिक position भी कहा जाता है। गर्भावस्था के दौरान शिशु का उल्टा होने का एक और कारण है गर्भाशय के आकार में गड़बड़ी होना भी है, जिस कारण शिशु स्पेस कम होने के कारण एडजस्ट नहीं कर पाता और वह प्रेगनेंसी के अंत तक भी उल्टा या फिर टेढ़ा ही रहता है। अगर एमनियोटिक वाटर का लेवल कम है या फिर ज़्यादा है या फिर शिशु का वजन ज़्यादा है तो ऐसी स्थिति में भी शिशु गर्भ में उल्टा या फिर टेढ़ा हो सकता है। और ज़्यादा एमनियोटिक वाटर होने के कारण शिशु उसमें रोटेट करता रहता है और वह अंत तक भी किसी position में फिक्स नहीं हो पाता, जिसके कारण शिशु उल्टा हो सकता है। गर्भ में शिशु को सीधा किया जा सकता है। जी हाँ, गर्भ में शिशु को सीधा किया जा सकता है, लेकिन इसके परसेंटेज बहुत कम है, यानी कि इसके चांसेस बहुत कम हैं। बहुत सारी ऐसी एक्सरसाइज हैं जिन्हें आप डॉक्टर की सलाह से कर सकती हैं, जिससे आपको चांसेस हो सकते हैं कि आपका शिशु सर नीचे कर ले।
यहाँ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये एक्सरसाइज आपको हमेशा डॉक्टर से पूछकर ही करना है, जैसे कि बटरफ्लाई एक्सरसाइज, जिसको तितली एक्सरसाइज भी बोलते हैं, और दूसरी एक्सरसाइज है घुटनों के बल बैठना, जिसको उखड़ू position भी कहते हैं। इसके अलावा आप डक वॉक भी कर सकते हैं, यानी कि आपको बतख की तरह चलना है। दोस्तों, इसके अलावा एक और तरीका है जो डॉक्टरों द्वारा Breech position यानी कि शिशु को सीधा करने के लिए किया जाता है, जिसको External cephalic version कहा जाता है। लेकिन इस तरीके में भी सक्सेस रेट बहुत कम है और इसमें गर्भवती महिला को पीड़ा भी काफ़ी ज़्यादा होती है। कहने का मतलब है कि ज़्यादातर केसों में Breech position में डॉक्टरों द्वारा इस तरीके को नहीं अपनाया जाता। अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या शिशु के उल्टा या टेढ़ा होने की स्थिति में Normal delivery संभव है? दोस्तों, इसका जवाब है कि ज़्यादातर मामलों में शिशु के उल्टा होने की स्थिति में यानी कि Breech position की स्थिति में Normal delivery हो पाना संभव नहीं होता। लेकिन कुछ सिलेक्टेड केसेस में सिर्फ पाँच से सात परसेंट केस ऐसे होते हैं जिसमें आपके डॉक्टर आपको Normal delivery करवा सकते हैं। वह केवल आपके डॉक्टर आपकी प्रेगनेंसी की कॉम्प्लिकेशन और आपके प्रॉपर चेकअप करने के बाद ही आपको बता सकते हैं। शिशु का सिर शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा और भारी होता है और Normal delivery में भी शिशु का सर सबसे पहले बाहर आता है। और अगर शिशु उल्टा है या फिर टेढ़ा है तो ऐसी स्थिति में शिशु का सिर ऊपर या साइड में होने के कारण Normal delivery कर पाना संभव नहीं होता। तो ऐसे में प्रेगनेंसी की कॉम्प्लिकेशन के कारण डॉक्टर द्वारा सिजेरियन डिलीवरी की जाती है। क्या शिशु अपने आप सर नीचे कर सकता है? जी हाँ, शिशु अपने आप सिर नीचे कर सकता है। अगर बच्चेदानी में कोई परमानेंट या फिर कोई मेजर डिफेक्ट नहीं है तो शिशु के सर नीचे करने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं। अगर आपके शिशु ने बत्तीसवें हफ्ते तक सिर नीचे नहीं किया है तो अभी भी गर्भ में इतनी स्पेस है, इतनी जगह है कि वह अगले कुछ हफ्तों में यानी कि छत्तीसवें हफ्तों तक भी सर नीचे कर सकता है। कहने का मतलब है कि अगर आपके डॉक्टर ने छठे या सातवें महीने के दौरान अल्ट्रासाउंड करके आपको बताया है कि आपका शिशु Breech position में है तो आपको अभी भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि शिशु सर नीचे कर लेगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर आपके कोई भी सवाल और सुझाव है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर पूछना। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।